मार्वल एवेंजर एंड गिम का एक ऐसा सीन जबर हर मार्वल फैल्म का दिल दहल गया क्योंकि एर एक ऐसा हीरो जिससे मार्वल सिनेमेटिक यूनिवर्स की शुरुआत हुई थी वही हीरो दोस्तो हम सब को छोड़ कर जा रहा था लेकिन दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बारे में जो कि दुस्तों पर कुछ नए कॉंसर्प्ट को ध्यान में रखते हुए फेस फोर में हमें देखने को मिल सकता है तो इनी सबसे रिलेटेड हम आप से कुछ थेयोरी के उपर बात करने वाले हैं अगर आप मुवी सिनेमें में बहुत जाला इंट्रस रखते हो और यार एक तरीक से देखा जाए तो अपर बहुत सारे यूनिवर्स आपको देखने को मिल जाएंगे डीसी और मार्वल्स के अलावा भी लेकिन दूस्तों अपर सबसे अदर पसंद किया जाने वाला यूनिवर्स वर्ल्ड वाइड इस समय एमस्यू ही है इन सब की शुरूआ दूस्तों 2008 में Iron Man की फर्स्ट पार्ट से हुई जिसको की दूस्तों आपर जॉन फेवर्यों दौरा डारेक्ट किया गया था और यहांपर दूस्तों इन्हों ने ही टोनी स्टाप के करक्टर को इंटिडूस किया था ताकि आने वाले समय में दूस्तों इसके सब्स्रिक्रि पहसी पॉसिब्लिटिज आईरन मैं के बारे में निकल कर आती हैं और यहांपर दूस्तों कहूरी में ट्स तो जाब आया है जब फेस 5 और फेस 6 की बात की गई और आयरन मैं के रिटर्र होने में फेस 5 और फेस 6 ने जलती हुए आग में पेट्रोल का काम किया अब वहीं Kang Dynasty and The Avengers Secret Wars और जब सच में देखा जाए तो Marvel की upcoming films जो आने वाली हैं उसमें Iron Man के return possible तो है भाई तो आए दोस्तों इन ultimate possibilities को explore करते हैं कि किस तरीके से दोस्तों प्र Marvel Cinematic Universe में Iron Man की entry दोस्तों आपर दोबारा हो सकती है और वाई दोस्तों पहली थेयोरी निकल कर आती है time travel के थूरू जो कि दोस्तों हमने Avenger End Game में भी देखा हुआ था और आने वाले समय में दोस्तों ये possible हो सकता है Avengers 5 ये 6 में तो ये जैसा कि End Game में हम सबने देखा चैन उसके snap कर देने के बाद हमारी Avengers की टीम इन सब का तोड़ भी निकाली लेती है जैसा कि दोस्तों आपको पहले भी इसवार में पता होगा कि Marvel Cinematic Universe में time travels के जो rules है वो stone में set नहीं है मतलब किसी तरह की कोई रोक टोक नहीं है और दोस्तों यही वो एक loophole हो सकता है जहाँ पर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर आयरन में बापेस आ सकता है वहीं दोस्तों फेस्वार के दौरान हमको कई जगाएं ऐसी भी देखने को मिलती है जब हमारे characters time के थुरु ट्रेवल करते हैं जिसे कि दोस्तों time variance authority की माने जो कि कैंग थे Jonathan measures उनके थुरु दोस्तों यह theory possible हो सकती है ऐसा दोस्तों हो सकता है कि Avenger Kang dynasty में या फिर Avenger Secret Wars में हमको फिर दोस्तों एक बाद time travel देखने को मिले जो कि दोस्तों हमारे जो बचे हुए Avengers है उनका आने वाले समय में उनकी लड़ाई में साथ देने के लिए Iron Man को बापिस बलाया जाए और वहीं दोस्तों MCU का बिल्कुल भी नहीं जानते हैं हो सकता है दोस्तों आने वाले समय में थानोस से भी बड़ा कोई विलन तैयार करकर रखाओन लोगों ने अब वहीं दोस्तों Iron Man अगर जिंदा नहीं हुआ जादेने दोस्तों आपको Spider-Man Far From Home का Mysterio Illusion को वह वाला सीन जम्हें पर दोस्तों Iron Man As a Zombie वापिस आता है वह भी दोस्तों अपनी कबर में से और तो और दोस्तों आपर What If के एक और एपिसोड में जिसका नाम दोस्तों आपर था What If Zombies करके लेकिन दोस्तों यह जो Zombie Iron Man है इसको Real Iron Man जितरी Consciousness नहीं रहने वाली है और Real Iron Man को दोस्तों आपर हर कोई प्यार करता है शायद दोस्तों यह Zombie Iron Man से कोई प्यार ना करे और भही दोस्तों अगर आप Zombies related movies देखना बहुत साथा पसंद करते हो तो आपको Zombies के Emotions के बारे में तो पता ही होगा उनका सबसे जाधा Heavy Emotional Impact होता है उनके सबसे करीबी पर जैसे कि Tony Stark के सबसे जाधा करीब थे Roddy और Peter Parker तो इस तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर Robert Donnie का जो करक्तर है वो Peter Parker और Roddy की बास सुने और शायद दोस्तों आप एक चीज बहुत बरे तरीकिस से मिस कर रहे हैं कि यहाँ पर Dr. Strange Multiverse of Madness में Already MCU इस बात को टीज कर चुका है याद हो कर शायद आपको वो सीन यहाँ पर Scarlet Witch को डिपीट करने के लिए Dr. Strange के Dead Version को आना पड़ा था कबर से निकल कर बागी हायर अगर आपको Iron Man का जो स्टूट है लाल कलर का आपको बहुत जाजा पसंद है तो नीचे दीकर वो तो लाल कलर की बेंडर भी आपको पसंद आने वाली है तो उसको जाकर दबा दो अब चलिए दोस्तों MCU में अगर माल लीजिए जॉम्बी वाली थेयरीज भी काम नहीं करती है तो ऐसा हो सकता है दोस्तों कि यहां पर Iron Man AI के तौर पर हमको दुबारा देखने को मिले आर्टिफिशल इंटेलिजिंस में यहां पर तोनी स्टाक का कोई भी कॉम्पेटिशन नहीं था उन्हें दोस्तों सबसे पहला AI बनाया जार्विस फिर उन्हें ने दोस्तों आपर फ्राइडे बनाया और बात में दोस्तों को आखिर आखिर में हमको एड़िज देखने को मिला जिसको कि पीटर पारकर ने फार फ्रॉम होम में यूज किया था और तो और दोस्तों आपर एवेंजर एंड गेम के दोरान अपनी बेटी मॉर्गन स्टार्क के लिए उन्होंने अपना 3D होलोग्राम मैसेज भी छोड़ा था और दोस्तों ऐसा ओडियन्स हम से के लिए बहुत ही बड़ा सप्राइज यह हो सकता है कि AI की शिप में दोस्तों हमको Iron Man दोबारा देखने को मिले और दोस्तों ये बात जानकर आपको बहुत ही जदा हरानी होने वाली है कि actually टोनी स्टार्क ने अपनी कॉमिक में ऐसा कर चुके हैं especially दोस्तों Iron Heart वाली स्टोरी लाइन के दोरान उन्होंने दोस्तों अपना एक AI वर्जन बनाया था ताकि जब कभी उनकी बॉड़ी काम ना करे तो उनका एक AI वर्जन होना चाहिए दोसरे सिविल वार के दोरान यहाँ पर टोनी एक बहुती दीप कॉमटोज में थे और उनके AI को रिनी विलियम्स को सौप दिया गया था और दोस्तों यहाँ पर जितने समय आपर टोनी स्टाक गायव रहे उन्होंने Iron Man की कमी को पूरा किया यह अर अब इतनी सारी थेयोरी की उपर बात हो रही है तो मुझे डॉक्टर स्टेंड Multiverse of Madness से एक चीज़ याद आई कि वही Multiverse की उपर बात क्यों नहीं कर रहा है हम लोग दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि आने वाले समय में Iron Man Multiverse से अप्यर हो जाए तो जैसा कि दोस्तों आपको पहले भी पता है कि MCU के Face 4 के दौरान हम लोगों को दोस्तों आपर कई New Concepts को Introduce किया गया है क्योंकि दोस्तों अगर आप MCU के Characters को बहुत पहले से Follow करते आ रहे हो तो Multiverse में भी दोस्तों यहाँ पर जो Marvel के Characters है वो Exactly Same to Same ही है यार और वहीं दोस्तों Face 5 और Face 6 की बात की जाए तो यहाँ पर Multiverse एक बहुत बड़ी ची होने वाली है उसमें और जैसा कि दोस्तों मैं आपको पहले भी बताया कैंग के वारे में जो की TVA के In Charge है वो Marvel के उनिवर्स में आ रहे Creatures के लिए या Super Heroes के लिए एक बहुत बड़ा दरवाजा खोलने जा रहा है और यहीं दोस्तों वो एक दरवाजा हो सकता है जब यहाँ पर हमको Alternate Version दिखे Iron Man का अब वहीं दोस्तों कैंग की बात आपसे हो रही है तो हो सकता है दोस्तों MCU में Iron Man की Entry कैंग के Soldier के रूप में देखी जाए वो भी Iron Man Secret Wars में और यहाँ दोस्तों यह दोस्तों यह दोस्तों कैंग अपनी यह खुद की आर्वी बनाता है जिसकों की वो Thor Corps कहता है और दोस्तों अगर यह थिरी सही हो जाती है तो यहाँ पर उस Iron Man को कहा जाएगा Iron Hammer और यह र्यकीन मानिये दोस्तों अपर अगर Iron Man इस तरीके से वापस आता है तो यह सब बहुत ही जदा funny लगने वाला है क्योंकि अर इस बार Iron Man जो आने वाला है अगर इस तरीके से तो भाई यह एक अलगी चीज होने वाली है भाईर दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि Iron Man के Character को recast भी किया जाए लेकिन वानिये दोस्तों यह एक बहुत ही बड़ी Mistake हो सकती है Marvel की Thru लेकी दोस्तों Theories तो Theories होती है हो सकता है कि यह हो हो सकता है कि यह ना भी हो So just for today guys यह सारी Theories दोस्तों थी Iron Man के Return को लेकर बागि दोस्तों आपके सोचते है Iron Man के रेटन के बारे में AI या तो फिर Zombie या पिर दोस्तों कोई भी थियोरी आप आपके recording नीचे जाके comment में बता सकते हैं बागि यार मेरे personal opinion की बात की जाए तो दोस्तों मुझे आधा लगता भी है कि Iron Man आ सकते हैं और वहीं दोस्तों MCU भी Iron Man की shadow से कैसे भी करकर move away करने लगा है वीडियो में आपको कुछ अच्छा लगा हो तो वीडियो को like किया उन्हों तो बिल्कुल भी नहीं जाना है तब खास कर कि जब आप Iron Man के बहुत बड़े वाले fan हो और इसी तरह के content दोस्तों हम आपके लिए लाते रहते हैं और आप उस content में से कुछ भी मिस्स ना करें हम यहीं जाएंगे तो भाई प्लीज जाके उस लाल बटन को दबा लीजिए तो बाकी हाया मुलगातों के जोस्तों आपसे अगले एक हैसे थासू वीडियो में तब तक के लिए बाई